दोस्तों, हिमाचल प्रदेश और गुजरात का चुनाव काफ़ी नज़दीक आ गया है। हर दल काफ़ी तिकड़म के साथ वादे, नए वादे, दूसरों पर दोषारोपण के साथ मैदान में आ रहे हैं। लेकिन एक महत्वपूर्ण बात है जिसके लिए मैं आपके सामने आया हूँ, वह है श्री नरेंद्र मोदी का एक बयान जिसमें उन्होंने कहा है कि मतदाताओं को कोई जरूरत नहीं है कि पता करें कि कौन से उम्मीदवार चुनाव में हैं, उन्होंने क्या काम किया है या नहीं किया है। वह नरेंद्र मोदी के नाम पे वोट दे, उनके नाम पे वोट दे, कमल छाप पर दे और वह वोट सारा उनको जाएगा। यानी पूर्ण रूप से व्यक्तिवाद, आत्म प्रशंसा के साथ। लेकिन इसका और भी मायने होता है। 2014 में किस तरह से आंदोलन खड़ा किया गया, किस तरह से उसके पीछे आरएसएस और पूंजीपति वर्ग से कुछ खास पूंजीपतियों का सीधा हाथ, जिसमें उन्होंने भाजपा को आगे बढ़ाया, पैसे से, पूंजी से, देशी विदेशी पूंजी भी शामिल थे, जिसमें मीडिया, सोशल मीडिया, यहाँ तक कि प्रशासन, न्यायालय, पुलिस के कुछ खास हिस्सों में, तबकों में, और उनकी मदद से ये लो, इन लोगों ने एक हवा बनाया जिससे वो सत्ता में आ गए। महत्वपूर्ण बात मैं जो कहने जा रहा हूं कि चुनाव का महत्व खत्म हो रहा है। भाजपा के अंदर भी उनके नेता, मुख्यमंत्री हों और भी कोई हो, ना उनकी आवाज कोई मतलब है, ना उनके बोलने के कोई मतलब है, कुछ भी बोल सकते हैं। चुनाव एक व्यक्ति विशेष या धर्म विशेष पे हो रहा है। और पहले भी कुछ तथाकथित गणमान्य लोगों ने, जिसमें भूतपूर्व न्यायाधीश भी शामिल, उन्होंने कहा था कि 2024 के बाद चुनाव की जरूरत नहीं है अगले 10 वर्षों तक, या उसकी भी चुनाव की जरूरत नहीं है। पूंजीवाद नहीं चाहता है, जो अभी फासीवाद में परिवर्तित हो चुका है, कि चुनाव हो। ऐसा नहीं कि चुनाव से पूंजीवाद को कोई खतरा है, जी नहीं, कोई खतरा नहीं है। आप इंग्लैंड में देख लें, अमेरिका में देख लें, भारत में ही उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद या 50 के बाद देख लें, पहला चुनाव बावन में हुआ था, उसके बाद भी देख लें, कोई खतरा नहीं है। पूंजीवाद अपने पूरे ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है। लेकिन इस चुनाव के दौरान खर्च बहुत ज़्यादा है, इलेक्शन बॉन्ड में देना पड़ता है, कुछ नए नए पार्टी आ जाते हैं, इनके कुछ जुमले हैं, जनता को एक नया उम्मीद आता है, जनता उठ खड़ी होती है और पूंजीपति वर्ग के मुनाफा दर में जो उछाल चाहिए वो नहीं हो पाता है। अनावश्यक खर्च, और इसलिए 2024 के बाद यदि यह फासीवादी सरकार बनी रही तो यह मान के चलिए कि भले ही चुनाव की प्रक्रिया को ना खत्म किया जाए, लेकिन इतनी कम कर दी जाएगी, ध्वस्त की जाएगी कि आपका कोई मतलब नहीं होगा। और यही मतलब है हिंदू राष्ट्र का या मनुवाद का, और कुछ नहीं है। आम जनता, मेहनत कश आवाम, किसान, भूतपूर्व सैनिक, जितने भी लोग हैं, छोटे मोटे व्यापारी, जिस तरह से इनके अधिकारों को ध्वस्त किया जा रहा है, प्रजातांत्रिक अधिकार की बात नहीं कर रहा हूं, इनके जीने का अधिकार, रोजगार, स्वास्थ्य, शिक्षा, हवा, पानी, जी हाँ, क्लाइमेट पर ध्यान रखिएगा, इसका अधिकार एक भारी रूप से खत्म किया जाएगा। आप सोचें आपको क्या करना है। धन्यवाद।